Hello dear learners, welcome to IAS Sure Shot. मेरा नाम है मयूरी भागवानी और आज की डेट है 18th of November. 18th November के जितने भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स, जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ आज आई है the Hindu newspaper और द इंडियन न्यूज़पेपर में, द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर में, उन्हें डिस्कस करेंगे। तो 18 नवंबर के current affairs को आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हो हमारे साथ आज के इस Daily News Analysis में, डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस में। तो शुरुआत करते हैं आज के the Hindu analysis के साथ। और देखो, आप हमसे इन सभी मीडियम्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। तो ये जो चैनल है हमारा पहला telegram चैनल, इसे ज़रूर से ज्वाइन कर लो क्योंकि इन्हीं पे हम लेक्चर्स की pdf पोस्ट करते हैं। ओके, ऑलराइट। तो only 192 days are left for UPSC prelims 2023 and अगर हम चाहते हैं कि हमारी हालत इस इमोजी जैसी ना हो तो हमें अलर्ट हो जाना चाहिए। Alright, today's pinch of positivity says talk about your blessings more than you talk about your problems. अपनी ब्लेसिंग्स के बारे में, अपने प्रिविलेजेस के बारे में ज़्यादा बात करिए, अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में कम बात करिए, क्योंकि जितना आप अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बात करेंगे उतनी वो आपको बड़ी ह्यूज दिखाई देंगी, और जितना आप अपनी ब्लेसिंग्स के बारे में बात करेंगे वो भी आपको उतनी ह्यूज दिखाई देंगी। तो it is all the game of mindset. अगर आप अपने माइंडसेट को अच्छा रखना चाहते हैं, बढ़िया रखना चाहते हैं, पॉजिटिव रखना चाहते हैं, तो think about your blessings more than you think about your problems. Alright, okay, शुरुआत करते हैं आज के पहले आर्टिकल के साथ जो कि है बाली यात्रा के बारे में। Connecting this to GS paper 1 art and culture. बाली यात्रा क्या है? देखो भाई, बाली यात्रा बेसिकली एक इवेंट है जो कि न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि हमारे जो मोदी जी हैं वो जी ट्वेंटी समिट में गए हैं। जी ट्वेंटी समिट कहाँ हो रही है? इंडोनेशिया के शहर बाली में हो रही है। ओके, तो यहाँ पे इंडोनेशिया में जाके हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने जी ट्वेंटी समिट में जाके इंडोनेशिया में जाके अपने देश के डायस्पोरा को एड्रेस किया है। डायस्पोरा का मतलब क्या है? हमारे देश के जो लोग वहाँ रह रहे हैं, हमारे देश से जिनका भी ओरिजिन हुआ है या जो भी हमारे देश से रहे हैं, वो लोग जो इंडोनेशिया में रह रहे हैं वो इंडिया का डायस्पोरा हुआ इंडोनेशिया में, और उनको एड्रेस करते हुए बाली यात्रा के बारे में मोदी जी ने कहा है वहाँ पे। ठीक है, तो ये बताया कि बाली यात्रा निकला करती थी, अभी भी निकलती है। ठीक है, महानदी जो रिवर है उसके कोस्ट से, कटक से, यानी कि उड़ीसा से ये रिवर निकलती है, महानदी रिवर जो निकलती है उसके बैंक पे बाली यात्रा का इवेंट सेलिब्रेट होता है। ये एक एंशिएंट ट्रेडिशन है, ठीक है, जो कि एंशिएंट ट्रेड रिलेशंस को सेलिब्रेट करता है बिटवीन इंडिया एंड इंडोनेशिया। तो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में काफ़ी लंबे समय से ट्रेड रिलेशंस रहे हैं और इसी को सेलिब्रेट करता है बाली यात्रा। ठीक है, और इसको गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी डाला जा चुका है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से ओरिगेमीज बनाई जाती हैं। ओरिगेमीज का मतलब क्या है? कुछ पेपर स्कल्पचर्स यहाँ पे बनाए जाते हैं। जैसे ये देख रहे हो, ये क्या है? ये उड़ीसा हाईकोर्ट का बाली यात्रा पे बनाया हुआ पेपर स्कल्पचर है। ठीक है, तो इसको ओरिगेमी कहते हैं।
बाली यात्रा का एक्चुअल मीनिंग है बाली की तरफ यात्रा। बाली यानी कि इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में है ना बाली, तो इंडोनेशिया की तरफ अगर आप वोయేज कर रहे हो, यात्रा कर रहे हो, दैट इज बाली यात्रा। ओके, और ये कंट्री का लार्जेस्ट ओपन एयर फेयर है जिसको हर साल मनाया जाता है, कोमेमोरेट किया जाता है। 2000 साल पुराने जो मैरीटाइम रिलेशंस रहे हैं इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में, उसको सेलिब्रेट करने के लिए। उस टाइम 2000 साल पहले तो इंडिया था नहीं, उस टाइम पे यहाँ पे कलिंगा का किंगडम हुआ करता था, एंशिएंट कलिंग किंगडम हुआ करता था जो आज की डेट में उड़ीसा है। और बाली जो था वहाँ पे बाली के साथ साथ जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, बर्मा, सीलोन, इन सब के किंगडम हुआ करते थे। तो इनके बीच में जो मैरीटाइम ट्रेड रिलेशंस थे 2000 साल पुराने, उनको हम सेलिब्रेट करते हैं बाली यात्रा के थ्रू। कार्तिक पूर्णिमा से शुरू होता है ये पूरा इवेंट और बे ऑफ बंगाल रीजन में यहाँ पे अलग अलग पोर्ट्स पे साधवास जो हैं, ट्रेडर्स जो हैं वो ट्रेडिशनली वोएज यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ बोट्स यूज होती हैं जिनका नाम होता है बोइता। तो बोइता मतलब बोट्स हैं और साधवास मतलब ट्रेडर्स हैं, ओके। और यहाँ पे जो ट्रेड था कलिंग और साउथ ईस्ट एशिया के बीच में, वो पेपर का, सिनेमन का, कार्डमम का, ज्वेलरी, गोल्ड, इन सब का ट्रेड हुआ करता था, ओके, ऑलराइट। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ है कि आफ्टर कोविड अभी पहली बार बहुत अच्छे से हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये जो बाली यात्रा है बहुत अच्छे से होने वाली है, फोक डांसेज वगैरह परफॉर्म किए जाएंगे और बहुत सारे अलग अलग कल्चरल एक्टिविटी यहाँ पे होंगी, ओके। तो बाली यात्रा इंपॉर्टेंट था। बाली यात्रा देखो इस तरह से यहाँ पे पूरा इवेंट सेलिब्रेट किया जाता है। कहाँ पे सेलिब्रेट होता है? उड़ीसा में सेलिब्रेट होता है। क्यों सेलिब्रेट होता है? 2000 साल पुराने जो मैरीटाइम ट्रेड रिलेशन है हमारे और इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में, उसको सेलिब्रेट करने के लिए ये इवेंट सेलिब्रेट किया जाता है, ओके, ऑलराइट। आगे बढ़ते हैं। देखो जरा मैप देख लो, जब बात हो रही है इंडोनेशिया की तो प्रॉपर मैप भी देख लेते हैं। ये देख रहे हो, ये है पूरा इंडोनेशिया, ओके। ये कहाँ पे आता है? ये इंडियन ओशन के बीच में आता है, इंडियन ओशन है, ठीक है, वहां पे ये आइलैंड है। और यहाँ पे देख रहे हो ये जो है यहाँ से ये अंडमान सी दिख रही है, यहाँ पे आप देखोगे निकोबार का लास्ट आइलैंड आता है, ठीक है। इंदिरा पॉइंट जो है इंडिया का लास्ट पॉइंट जो है वो आता है इंदिरा पॉइंट। और यहाँ पे एक बीच में एक लैटिट्यूड आता है जो कि बेसिकली ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा हॉरिजॉन्टल होता है। इस लैटिट्यूड का नाम है six degree latitude, okay, six degree north. तो ये सिक्स डिग्री नॉर्थ जो है अंडमान निकोबार का जो लास्ट आइलैंड है, इंदिरा पॉइंट जो है, इंडिया जो है उसको अलग करता है इंडोनेशिया से, ओके, ऑलराइट। सबसे पहले ये देख रहे हो ये सुमात्रन आइलैंड है, देन ये जावा आइलैंड है, ओके, और उसके अलावा छोटे छोटे और आइलैंड हैं, ये बोर्नियो है, इस तरह से, ओके। तो सुमात्रा पे आप देख रहे हो कई सारे आपको आइलैंड यहाँ पे कई सारी सिटीज वगैरह देखने को मिलेगी। यहाँ पे जकार्ता कहाँ आता है? जकार्ता क्या है? इंडोनेशिया का कैपिटल है, ये आता है जावा वाले आइलैंड पे, ओके। आप मुझे ये बताना कमेंट सेक्शन में कि इंडोनेशिया जो है बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज यहाँ पे बहुत सारे वोल्केनोज आते हैं, बहुत सारी फ्लड्स आती हैं और सुनामीज आती है, इसके कारण बहुत ज़्यादा क्लाइमेट चेंज के कारण बहुत वॉलेटाइल रीजन है ये। और जकार्ता जो है उसके ऊपर भी बहुत इशूज होते हैं जब भी ऐसा कुछ क्लाइमेट चेंज जैसी सिचुएशन होती है। तो, तो इंडोनेशिया ने अभी प्रपोज किया है कि वो एक दूसरा कैपिटल तैयार कर रहे हैं। इस दूसरे कैपिटल का नाम क्या है अगर याद हो तो बताना ज़रूर कॉमेंट सेक्शन में, ओके।
हाँ जी, तो देखो यहाँ पे इसकी बात कर रहे थे, ये सारे सुंडा आइलैंड ग्रुप्स में आते हैं। और ये ऊपर देखो ये जावा सी आ रहा है, नीचे इंडियन ओशन आ रहा है। यहाँ पे देखो स्ट्रेट ऑफ मलक्का, कौन सा है स्ट्रेट ऑफ मलक्का? ये जो छोटा सा आप पासेज देख रहे हो ना, ये है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, ठीक है। यहाँ पे ही सिंगापुर आता है और इक्वेटर जो है वो पास होता है इंडोनेशिया से, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इक्वेटर इंडोनेशिया से पास होता है। इसके अलावा ये मकस्सर स्ट्रेट देख पा रहे हो, ये मकस्सर स्ट्रेट भी आता है यहाँ पे। इसके साथ यहाँ देखो ये बाली सी, छोटे छोटे एरियाज हैं, ठीक है, बाली सी, फ्लोरस सी, बंडा सी, तिमोर सी, ओके, ये इंपॉर्टेंट है, अराफुरा सी, सेरम सी और मुलक्का सी, ओके, ये इंपॉर्टेंट एरियाज हैं जिनको आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इशू की तरफ। नेक्स्ट इशू है हमारा, सुप्रीम कोर्ट ने अग्री किया है कि ठीक है भाई, कॉलेजियम के ऊपर, कॉलेजियम सिस्टम के ऊपर जो आप लोग बोल रहे हो रिव्यू करो, रिव्यू करो, इसको लिस्ट तो करते हैं फिर समझेंगे आगे। तो बेसिकली मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि कॉलेजियम सिस्टम को लेकर बहुत कंट्रोवर्सीज हो रही हैं। ये कॉलेजियम सिस्टम क्या है? कॉलेजियम सिस्टम ऐसा है कि अगर हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट में आपको किसी जज को अपॉइंट करना है तो कहने के लिए तो इस जज को अपॉइंट प्रेसिडेंट करते हैं, यानी कि गवर्नमेंट करती है, ठीक है, प्रेसिडेंट के पीछे तो गवर्नमेंट ही है, तो कहने के लिए तो प्रेसिडेंट करते हैं, लेकिन इसके पीछे पूरा का पूरा हाथ सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनका होता है, यानी कि जजेस को अपॉइंट करने के लिए जजेस ही रिकमेंडेशन दे रहे हैं। ओके, तो this goes against principle of fairness. Okay, तो यहाँ पे ये चीज गलत है ना कि अगर आप सोचो ना कि अगर आप ही यहाँ पे, आप ही जज हो और आप ही यहाँ पे आने वाले जजेस को अपॉइंट कर रहे हो अपनी मर्जी से, इसमें गवर्नमेंट का कोई दखलंदाजी नहीं है, तो आप यहाँ पे नेपोटिज्म में भी इन्वॉल्व हो सकते हो, फेवरेटिज्म में भी इन्वॉल्व हो सकते हो, ठीक है, जो इसके ही यहाँ पे इल्जाम लगते हैं कॉलेजियम सिस्टम पे कि जजेस जो हैं उन्हीं के बेटे, उन्हीं के भतीजे, उन्हीं के रिलेटिव्स जो हैं वो लोअर कोर्ट्स में जजेस होते हैं, और उन्हीं जजेस को जो अपने ही फेवरेटिज्म के बेसिस पे, अपनी फैमिली रिलेशंस के बेसिस पे उन्हीं जजेस को ऊपर प्रमोट किया जाता है। तो यहाँ पे जो सीनियर जजेस हैं अपने पर्सनल इंटरेस्ट को प्रमोट कर रहे हैं, अपने पर्सनल इंटरेस्ट को प्रमोट कर सकते हैं यूजिंग नेपोटिज्म एंड फेवरेटिज्म, और this can lead to the situation of conflict of interest too. तो यहाँ पे बेसिकली कॉलेजियम सिस्टम को बहुत क्रिटिसाइज किया जा रहा था काफ़ी लंबे समय से, और यहाँ पे बार बार ये कहा जा रहा था कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो रहा है यहाँ पे, और कॉलेजियम सिस्टम जो है इसको रिव्यू करना चाहिए और इसको हटा देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ जजेस ही अगर जजेस को अपॉइंट करेंगे तो गवर्नमेंट की कोई अगर इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी तो यहाँ पे तो नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म ही बढ़ता रहेगा, सही तरीके से मेरिट के बेसिस पे जजेस आएंगे ही नहीं, तो ये गलत है। इसीलिए इसके ऊपर बार बार इश्यूज क्रिएट हो रहे थे। और अभी सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं, हमारे इनफैक्ट जो सीजेआई हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, उन्होंने बोला ठीक है भाई एक काम करते हैं, रिव्यू ले लेते हैं एक बार कॉलेजियम सिस्टम के ऊपर, इसको लिस्ट तो करो, आगे समझेंगे। ओके, तो जो पिटिशनर है ना उनका कहना है कि मेरी नाराजगी सिर्फ ये नहीं है कि कॉलेजियम सिस्टम को हटाओ, मेरा कहना ये भी है कि एनजेएसी को लेकर आओ। एनजेएसी क्या है? नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन है। ओके, ये है एनजेएसी। अब क्या है ये समझाती हूँ मैं, लेकिन मुद्दा समझ गए ना। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ है, कॉलेजियम, पहली बात करते हैं कॉलेजियम की। ये कॉलेजियम जो है 1993 के बाद आया है, ओके। और यहाँ पे नाइन जज बेंच ने बोला कि हम कॉलेजियम के थ्रू ही जजेस को अपॉइंट करेंगे। यानी कि होगा ये कि जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो रिकमेंड करेंगे कि भाई किसको आगे जाके लाना है, आगे जाके किसको और जज बनाना है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का। ये रिकमेंडेशन जाएगी लॉ मिनिस्ट्री के पास, लॉ मिनिस्ट्री यही रिकमेंडेशन को भेजेगा किसके पास, प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट को इन्हीं जजेस को अपॉइंट करना पड़ेगा, ठीक है। इट इज लाइक एक कंफर्मेशन हो गई कि करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। और यहाँ पे 2014 में गवर्नमेंट ने बोला कि ऐसा नहीं चलेगा, हम यहाँ पे एक नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन लाएंगे जिसमें कि सिर्फ जजेस ही नहीं, जजेस के साथ कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होंगे, कुछ लॉ मिनिस्टर होंगे, ठीक है। तो गवर्नमेंट और जजेस दोनों मिलकर यहाँ पे डिसाइड करेंगे कि कौन अगला जो है अपॉइंटमेंट किसका होना है, ठीक है। तो दोनों की यहाँ पे रजामंदी होनी चाहिए, तभी तो चेक्स एंड बैलेंसेस रहेंगे। और इसी एनजेएसी को जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से लाया गया था 2015 में स्ट्राइक डाउन कर देती है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट बोलती है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है एनजेएसी और हम तो पुराने तरीके से ही अपॉइंट करवाएंगे जजेस को, ओके। तो यहाँ पे एक छत्र राज हो गया है किसका, जुडिशरी का ही, जुडिशरी के ऊपर कोई चेक्स एंड बैलेंसेस नहीं है। हमारे लॉ मिनिस्टर भी कहते हैं कि कहीं पे भी दुनिया में ऐसा नहीं होता इंडिया के अलावा कि जजेस ही अपने ब्रदर जजेस को अपॉइंट कर रहे हैं, ओके। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि in the elaborate procedure followed by the collegium there are enough checks and balances. तो सुप्रीम कोर्ट अपनी साइड से सफाई दे रही है कि बहुत चेक्स एंड बैलेंसेज हैं, तुम्हारी जरूरत नहीं है, ओके। तो देखते समझते हैं इसमें कॉलेजियम सिस्टम जो है, जो मैंने आपको बताया, इसमें क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो अपॉइंट करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के आने वाले जजेस हैं या फिर हाई कोर्ट के जजेस हैं उनको, ओके। तो यहाँ पे जजेस ही जजेस को अपॉइंट कर रहे हैं, there are the chances of nepotism. But ये शुरुआत कैसे हुई, कैसे ओरिजिन होता है इस सिस्टम का? पहले आता है एक फर्स्ट जज केस 1981 में। इसमें कहा जाता है कि भाई अभी तक क्या हो रहा था कि अभी तक प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से कर रहे थे, लेकिन प्रेसिडेंट को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बात सुननी चाहिए, ठीक है, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जो बात है उसको प्राइमेसी देनी चाहिए। तो अभी तक क्या हो रहा था, एग्जीक्यूटिव की प्राइमेसी थी जुडिशरी के ऊपर, ठीक है। अभी तक एग्जीक्यूटिव अपनी मनमर्जी से जुडिशरी में यहाँ पे अपॉइंटमेंट्स कर रहा था, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने जो कह दिया, कैबिनेट ने जो कह दिया, उसी का अपॉइंटमेंट हो रहा था by the appointment of president, मतलब प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहे थे उसी को जिसको प्राइम मिनिस्टर या कैबिनेट ने कह दिया। तो एग्जीक्यूटिव की प्राइमेसी थी जो कि ठीक नहीं थी, इसीलिए इसकी शुरुआत हुई इसको चेंज करने की फ्रॉम द फर्स्ट जजेस केस 1981। देन आता है सेकंड जजेस केस 1993। इसमें बोल दिया गया कि भाई अभी तक जो थे आप कंसल्ट कर रहे थे, है ना, अभी तक आप कंसल्ट कर रहे थे सीजीआई को कि सीजीआई क्या कह रहे हैं, रिकमेंडेशन दे रहे हैं, माना नहीं माना वो आपके ऊपर था, लेकिन अब यहाँ पे मानना ही आपको पड़ेगा। That means consultation has now turned into concurrence, okay, concurrence में बदल गया है। एंड सीजीआई जो है उनका इंडिविजुअल ओपिनियन नहीं, सीजीआई के साथ दो सीनियर मोस्ट जजेस का जो ओपिनियन है वो आप लोगे और वो आपको मानना ही पड़ेगा, प्रेसिडेंट को मानना ही पड़ेगा, ये कह दिया सुप्रीम कोर्ट ने। फिर आता है थर्ड जज केस 1998 में, ये कहता है कि भाई ऐसा है कि सिर्फ सीजीआई या दो सीनियर मोस्ट जजेस नहीं, सीजीआई प्लस चार सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं ये मिला के बनाएंगे कॉलेजियम और यही डिसाइड करेंगे अगले जजेस कौन आएंगे और इनकी बात आपको माननी पड़ेगी, प्रेसिडेंट को माननी पड़ेगी, गवर्नमेंट को माननी पड़ेगी और ये भी कंसल्टेशन नहीं है, ये कॉन्करेंस की बात है। ओके, तो इस तरह से कॉलेजियम सिस्टम आया, इसमें जुडिशरी ने बोला हम ही चूज करेंगे, लेकिन इसको अपोज करते हुए 2014 में आता है एनजेएसी। एनजेएसी यानी national judicial appointment commission. Parliament जो है अपनी पूरी यूनानिमिटी के साथ, मेजॉरिटी के साथ एनजेएसी लाती है और ये भी एक proper constitutional amendment, 99th constitutional amendment से आया। अब आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना इतना आसान तो नहीं है, सभी की रजामंदी चाहिए, तो सभी की रजामंदी, सभी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की रजामंदी के साथ एनजेएसी आया था। ओके, इसमें बोला गया कि भाई तीन जजेस, दो, एक लॉ मिनिस्टर और दो एमिनेंट पर्सन्स जो है वो मिलकर, ये छह लोग मिलकर जज डिसाइड करेंगे कि कौन अगला जज आएगा। इसको स्ट्राइक डाउन कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है, और बोला कि नहीं नहीं हमें कोई जरूरत नहीं है गवर्नमेंट की या कोई एमिनेंट पर्सनालिटीज की, हम खुद कर लेंगे, ठीक है। तो इन्होंने इसको स्ट्राइक डाउन कर दिया और बोला कि अकाउंटेबिलिटी एंड परसीव्ड परफॉर्मेंस तभी हो सकती है जब मैकेनिज्म जो है कॉलेजियम के हाथ में रहे, ठीक है। और यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे एक चीज और भी है कि यहाँ पे बहुत बवाल इस बात पे भी मचा कि भाई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जिनको हमारी जनता ने चुना है, ठीक है, जो डेमोक्रेसी का प्रतीक है, ओके, जिनको लोकतंत्र ने चुना है, जो पब्लिक मैंडेट से आए हैं, उनकी बात नहीं सुनी जा रही, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को स्ट्राइक डाउन कर दिया और सुप्रीम कोर्ट अपनी मनमर्जी चला रही है। तो ये पूरी यहाँ पे बात हो रही है रिगार्डिंग कॉलेजियम और इसी के लिए बार बार सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन जाती है, इस बार एक्सेप्ट किया है। ओके, बात करते हैं अगले आर्टिकल की जो कि है प्रिसीशन मेडिसिन से related. Precision medicine successful in treating rare genetic diseases. Paper three science and tech से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। हुआ कुछ यूं है कि दो तीन इंस्टीट्यूशन है, जेनोम फाउंडेशन है, डर्मेटोलॉजी एसोसिएशन है, इन सब ने अनाउंस किया है कि कुछ ऐसे स्पेसिफिक रेयर जेनेटिक डिसीजेज हैं, जैसे इस केस में सीटीएक्स की बात हो रही है, ठीक है। सीटीएक्स का फुल फॉर्म क्या है, देखो देख पढ़ सकते हो, सेरोप्रोटेंडोनिस जैक्सो मोटोसिस। Okay, I am sorry for the pronunciation, मैं मेडिकल स्टूडेंट नहीं हूँ तो मुझे नहीं पता इसको कैसे प्रोनाउंस करना है, आप देख लो, ठीक है। तो ये सीटीएक्स इसको बोल सकते हो आप। इस सीटीएक्स को रेयर जेनेटिक डिसीज कहा जा रहा है और बहुत ही कम लोगों को होता है ये, पूरे हमारे देश में चार ही लोगों को डायग्नोस हुआ है। ओके, इसको ठीक करने के लिए मतलब ऐसा है कि सीटीएक्स को आप ठीक कभी नहीं कर सकते, क्योर कभी नहीं कर सकते, लेकिन इसका जो ऑनसेट है उसको डिले ज़रूर कर सकते हो। ये ज़रूर कर सकते हो कि इसके सिम्टम्स ज़्यादा थोड़ी देरी से दिखें और उसके लिए प्रिसीशन मेडिसिन ने बहुत बढ़िया काम किया है। ये प्रिसीशन मेडिसिन क्या है उसकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर्स का क्या इशू है। पहली चीज़ तो ये कि जो रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है ये डिफिकल्ट होता है, डायग्नोज ही नहीं हो पाते और उसके कारण काफ़ी medical and economic burden face करना पड़ता है फैमिलीज को। फोर्टी परसेंट जो रेयर डिसीज पेशेंट हैं वो मिसडायग्नोज रह जाते हैं, उनको दूसरी दूसरी बीमारी बोलकर कुछ और ही बीमारी का इलाज चल रहा है। तीसरी चीज़ ये है कि एवरेज ड्यूरेशन जो है जब से सिम्टम्स आने लगे हैं और जब डायग्नोसिस हुआ है वो लगभग पाँच साल का होता है। मतलब सिम्टम्स आने और आप डायग्नोस कर पाओ उसके बीच में पाँच साल का समय निकल जाता है। पेशेंट्स जो हैं जिनके रेयर डिसीजेज हैं उनकी बहुत लो क्वालिटी ऑफ लाइफस्टाइल रहती है और हाई लेवल ऑफ डिसेबिलिटी रहती है। साथ में डायग्नोसिस टाइम जो है वो अगर लंबा हो जाता है तो रेयर डिसीजेस को आइडेंटिफाई करके ठीक कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। ओके, और ये जो हम प्रिसीशन मेडिसिन की बात कर रहे हैं, ये प्रिसीशन मेडिसिन बात कर रहे हैं जो ये काम करता है on the basis of GM, ठीक है, जीएम यानी कि genetic modification. Okay, genetic modification पे ये चीज़ काम करती है और जेनेटिक मॉडिफिकेशन के ऊपर टारगेटेड मेडिसिन हो गई, बायोफ्यूल हो गए, डिजीज रेजिस्टेंट क्रॉप्स हो गए, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हो गए, एथिकल कंसर्न, सेफ्टी, सब कुछ इससे रिलेटेड है जेनेटिक मॉडिफिकेशन से। जेनेटिक मॉडिफिकेशन यानी कि जैसे सिंपल सा जेनेटिक मॉडिफिकेशन बताती हूँ, ये आपका डीएनए है। इस डीएनए में मान लो इस एरिया में कुछ प्रॉब्लम है तो आप क्या कर सकते हो इस जेनेटिक मॉडिफिकेशन के थ्रू कि इसको काट दो और इसको हटा दो, ठीक है, और जो डिजायरेबल ट्रेट है वो डालना है तो अच्छा वाला जो डीएनए है उसका यही पार्ट काट के लाओ और यहाँ लगा दो। This is genetic modification. Okay, इसी के थ्रू प्रिसीशन मेडिसिन भी बनती हैं। तो प्रिसीशन मेडिसिन जो है एक इमर्जिंग अप्रोच है डिसीज ट्रीटमेंट का। ओके, और यहाँ पे इंडिविजुअल की वेरिएबिलिटी के थ्रू के अकॉर्डिंग इसको बनाया जाता है, ठीक है। तो ये एक पर्सनलाइज्ड मेडिसिन है, आपके ऊपर आपकी जेनेटिक मेकअप को पर्सनलाइज करते हुए, देखते हुए, कस्टमाइज करते हुए ये मेडिसिन बनाई जाती है, जिसमें अलग-अलग जीनोमिक्स को मिलाया जाता है, बिग डाटा एनालिटिक्स यूज किया जाता है, पॉपुलेशन हेल्थ यूज की जाती है और अल्टीमेटली एक ऐसी मेडिसिन जो सिर्फ आपके लिए बनाई गई है उसको यूज किया जाता है। ओके, तो ये अप्रोच जो है डॉक्टर्स एंड रिसर्चर्स को मदद करता है कि वो प्रॉपरली प्रिडिक्ट कर पाए कि क्या ट्रीटमेंट काम करेगा नहीं करेगा। ओके, और यहाँ पे ये बिल्कुल अगेंस्ट में है वन साइज फिट्स ऑल के। जैसे क्या होता है कि आपको सिर में दर्द हुआ, आपने डिस्प्रिन ले ली, डिस्प्रिन एक गोली का नाम है ना, टैबलेट का नाम है, डिस्प्रिन ले ली, सब सब यही करते हैं, ठीक है। अगर आपको बुखार हुआ आपने क्रोसिन ले ली, ये सब लोग यही करते हैं। ये one size fit all approach है, ठीक है। लेकिन जेनेटिक डिसऑर्डर्स ऐसे नहीं काम करते, यहाँ पे आपकी स्पेसिफिक नीड्स होती है, स्पेसिफिक चीज़ें आपको टैकल करनी होती है और इसके लिए प्रिसीशन मेडिसिन बहुत काम आती है। ओके, स्पेशली प्रिवेंशन स्टेज पे। ऑलराइट, ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू की। Government to hold off site on Andaman as it prepare for G twenty presidency. तो जैसे जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के लिए हम तैयार हो रहे हैं तो हमारी गवर्नमेंट ने बोला है कि एक अंडमान एंड निकोबार वाले आइलैंड के यहाँ पे एक ऑफ साइट मीटिंग रखते हैं, ब्रीफिंग मीटिंग रखते हैं, ठीक है। तो अभी इसको आप आईआर से कनेक्ट कर सकते हो, इंटरनेशनल रिलेशन से। हो क्या रहा है कि जी ट्वेंटी मीटिंग हो रही है अभी इंडोनेशिया बाली में, और इसी के बाद दिसंबर आते ही हमारे पास इसकी प्रेसिडेंसी आ जाएगी, यानी कि इंडिया के पास इसकी प्रेसिडेंसी आ जाएगी। तो इंडिया ने बोला सभी लीडर्स को कि हमारे पास ही आने वाली है तो ब्रीफिंग के लिए आ जाओ एक बार हमारे घर, ठीक है, एक बार हमारे अंडमान एंड निकोबार में रिजॉर्ट बुक कर दिया, आ जाओ आप लोग सभी मिल लेते हैं एक बार, ठीक है। तो बस यही बात है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि हैवलॉक आइलैंड्स का जिक्र है, ठीक है। हैवलॉक आइलैंड्स पे एक रिजॉर्ट बुक किया गया है जिसमें कि ये सारे जो लीडर्स हैं वो शामिल होने वाले हैं। मेजरली यही आइडिया है। और यहाँ पे प्रिपरेटरी मीटिंग होंगी, पैन इंडिया बेसिस पे मीटिंग होंगी, इस सब की बात होने वाली है। थर्टी टू फोर्टी डिप्लोमेट्स को यहाँ पे बुलाया गया है, इन्वाइट किया गया है। ओके, तो देखिए यहाँ पे जी ट्वेंटी के बारे में हम अभी तक बहुतों बार डिस्कस कर चुके हैं, अगर आप चाहो पढ़ना तो यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। अभी जो G twenty presidency India hold करने वाला है उसमें इन सभी कंट्रीज को इन्वाइट किया है इंडिया ने, Bangladesh, Egypt, Mauritius, Nigeria, Netherland, Oman, Singapore, Spain, UAE, ये सब गेस्ट कंट्रीज होंगी। ओके, ऑल राइट। अब देखो ट्रॉयका, ट्रॉयका यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। ट्रॉयका का मतलब क्या है, एक ऐसा ग्रुप है, जी ट्वेंटी मेंबर्स का ही ऐसा ग्रुप है जिसमें लास्ट ईयर जिसने प्रेसिडेंसी होल्ड करी, ठीक है, वो रहेगा, इस साल प्रेजेंट ईयर जिसने होल्ड करी वो रहेगा, और आने वाले नेक्स्ट ईयर में जो प्रेसिडेंसी होल्ड करेगा वो रहेगा। जैसे अभी इंडोनेशिया है, ठीक है, तो इंडोनेशिया लास्ट ईयर हो जाएगा, ओके, आने वाले टाइम में इंडिया के पास आने वाले, तो इंडिया प्रेजेंट हो गया, और नेक्स्ट ईयर में ब्राजील। तो यहाँ पे ये तीन कंट्रीज ट्रॉयका का पार्ट हो गए। ओके, तो ये ट्रॉयका जो है तीनों डेवलपिंग कंट्रीज इस बार है, ये बहुत पहली बार हुआ है, ठीक है, कि तीनों जो कंट्रीज हैं ट्रॉयका में वो डेवलपिंग कंट्रीज हैं। ओके, ऑल राइट। तो यहाँ पे बात करें थे हैवलॉक आइलैंड की, तो जरा देख लो अंडमान एंड निकोबार वाले आइलैंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं अब, ठीक है, क्योंकि आपको पता है निकोबार में एक बड़ा डाइवर्जन हुआ है, ठीक है, फॉरेस्ट डाइवर्जन हुआ है जिसको हमने डिस्कस किया था कुछ दिन पहले, और हैवलॉक आइलैंड में सभी जी ट्वेंटी कंट्रीज को बुलाया गया है, तो इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए अंडमान एंड निकोबार का ये मैप है, ओके, और इसमें आप देख पा रहे हो अंडमान आइलैंड्स, निकोबार आइलैंड्स, इन दोनों के बीच में जो पासेज आता है, जो लैटिट्यूड आता है, उसको बोलते हैं टेन डिग्री नॉर्थ चैनल। और यहाँ पे देख रहे हो ये north Andaman, middle Andaman, lower Andaman, little Andaman, okay. इसके अलावा निकोबार में देख रहे हो कार निकोबार, उसके अलावा लिटिल निकोबार, ग्रेट निकोबार, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आइलैंड ग्रुप्स हैं। अब देखो यहाँ पे ही ये मिडिल अंडमान, लोअर अंडमान के पास में ही कुछ आइलैंड्स और हैं, इस मैप पे आ जाओ, ओके। तो आ जाओ इस मैप पे और देखो यहाँ पे ये नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान और ये दिख रहा है साउथ अंडमान, इसके साइड में देखो साउथ अंडमान के साइड में यहाँ दिख रहा है आपको Havelock island, Havelock island, Neil island, ये सब जो है यहाँ पे आपको दिखते हैं, ठीक है। इनका बीच में नाम भी चेंज किया गया था और सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे इनका नाम रखा गया था, ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पे। तो ये याद रखना, ठीक है, हैवलॉक आइलैंड किसके पास में आ रहा है, यहाँ पे लोअर अंडमान या साउथ अंडमान जो है ना उसके पास में आ रहा है, ओके। बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है दैट इज अबाउट राइनोज। जो हमारे इंडियन राइनोसोरस हैं, ग्रेट हॉर्न राइनोज जो है, ग्रेट वन हॉर्न राइनोज जो है, उनके हॉर्न्स की बहुत ट्रैफिकिंग हो रही है, ये रिपोर्ट आई है। और ये जो हॉर्न है ये देख रहे हो, इत, इस तरह से यहाँ पे हॉर्न्स की आ, इतने सारे हॉर्न्स आपको दिख पा रहे होंगे, ये सीज किए गए हैं हॉर्न्स को, ओके, और इनको जला दिया गया काजीरंगा नेशनल पार्क में। क्यों जला दिया गया कि यहाँ पे किसी को भी ये स्मगलिंग कोई करे ना आगे से, ओके। अब सोचो एक हॉर्न जो है वो एक राइनोसोरस से आ रहा है, ये इतने सारे हॉर्न्स तो आपको सामने सामने दिख रहे हैं, यानी कि कितने राइनोसोरस की पोचिंग की गई होगी, कितने राइनोसोरस की जान गई होगी, ओके।
तो यहाँ पे अगर आप देखोगे वेट के टर्म्स में तो ये हॉर्न्स का वेट बढ़ा है, ठीक है, 2017 से लेकर अब तक बढ़ा है। हालांकि पोचिंग कम हुई है लेकिन हॉर्न्स का वेट जो है वो बढ़ा है। देखने को ये मिल रहा है कि जो हॉर्न्स यहाँ पे पोचिंग हो रही है, स्मगलिंग हो रही है, ये मेजरली चाइनीज ग्रुप और वियतनामीज ग्रुप में ऐसा हो रहा है। ये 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 मेजरली क्रिमिनल नेटवर्क्स हैं चाइना और वियतनाम के जो इस ट्रैफिकिंग को कैरी आउट कर रहे हैं। ओके, इंपॉर्टेंट हो जाता है राइनोसोरस के बारे में जानना। इंडिया का one horn rhino very very famous great horn great one horn rhino भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये जो राइनोसोरस है लार्जेस्ट राइनोसोरस है, राइनोसोरस स्पीसीज है पूरे वर्ल्ड में। और इसके अलावा ये कन्फाइंड है टॉल ग्रासलैंड एंड फॉरेस्ट तक, ठीक है। हिमालयाज की जो टॉल ग्रासलैंड एंड फॉरेस्ट है वहां तक ही कन्फाइंड है। नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, आसाम, इंडिया, इन एरियाज में ये मिलता है, ठीक है। कंजर्वेशन स्टेटस इसका वल्नरेबल है, ठीक है, वल्नरेबल। अब देखो बहुत सारे राइनोसोरस वैसे वर्ल्ड में है, ठीक है। एक है व्हाइट राइनो, दूसरा है ब्लैक राइनो। अगर इनकी बात करोगे तो व्हाइट राइनो जो है ये नियर थ्रेटेंड है, ब्लैक राइनो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है। व्हाइट राइनो तो बहुत सारी पॉपुलेशन में मिलता है, ब्लैक राइनो अभी सिर्फ पाँच हज़ार की पॉपुलेशन इनकी बची है। ग्रेट वन हॉर्न राइनो इस तरह का दिखता है, ठीक है। ये जो है ये थर्टी सिक्स हंड्रेड की पॉपुलेशन अभी इसकी बची है और ये इंक्रीज हो रही है पॉपुलेशन, तो वल्नरेबल कैटेगरी में है। ओके, ये दोनों जो हैं, ये दोनों राइनोसोरस सबसे ज्यादा जो डेंजर में है, एक है जावन राइनोसोरस और एक है सुमात्रन। ये सेवेंटी एट्टी कुछ बचे हैं, ठीक है, और ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, दोनों जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। Very important, very important slide, इसके ऊपर सीधे आप Prelims में एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। ओके, नाउ देखो क्या क्या कंजर्वेशन एफर्ट्स इंडिया कर रहा है टू प्रोटेक्ट और टू कंजर्व राइनोसोरस। एक तो हमारी ministry of environment and forest है जो नेशनल कंजर्वेशन स्ट्रैटेजी लाई है वन हॉर्न राइनोस पे। दूसरा एक न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन भी हुआ एशियन राइनोस के ऊपर 2019 में, जिसको जो भी कंट्रीज हैं जहाँ पे भी ये राइनो मिलता है, ठीक है, एशियन राइनो मिलता है, उन्होंने साइन किया है। ओके, इसके अलावा डीएनए प्रोफाइलिंग की भी बात की गई है कि ministry of environment DNA profiling करेगी और चेक करेगी कि राइनोस की पॉपुलेशन बढ़ रही है, कम हो रही है, क्या हो रहा है। ओके, तो ये कुछ एफर्ट्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं FM ask NIIF to guide private capital into infrastructure, connect this to paper three economy. Okay, तो देखो हुआ क्या है, हुआ यह है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जो है निर्मला सीतारमण मैम, उन्होंने ये कहा है कि हमें ज़रूरत है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इन्वेस्टमेंट की, और इस इन्वेस्टमेंट में हमें इस इन्वेस्टमेंट में भी ज़रूरत है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की। तो एनआईआईएफ यानी कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड जो है, इसको कहा गया है कि भाई तुम मोबिलाइज करो, ठीक है, तुम मोबिलाइज करो ये फंड को, और ये फंड जो है प्राइवेट सेक्टर से मोबिलाइज करना for the infrastructure sector. Okay, तो फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है एनआईआईएफ को कि हमें ज़रूरत है फंड्स की, प्राइवेट कैपिटल की, कुछ प्रोजेक्ट्स के लिए, जैसे कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के लिए, पीएम गति शक्ति के लिए, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर वगैरह के लिए। ओके, तो यहाँ पे इन प्रोजेक्ट्स के लिए मांगा गया है फंड, और ये किससे मांगा गया है, एनआईआईएफ से। तो हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है इन सभी के बारे में डिस्कस करना।
सबसे पहले नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, इसके लिए मांगा गया है फंड, है ना। फाइनेंस मिनिस्टर ने इसके लिए फंड माना है कि मांगा है कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को आगे ले जाना है। अब इसकी बात कर लेते हैं। देखो finance minister national infrastructure pipeline को लेकर आई थी कब, जब एक सौ दो लाख करोड़ का रुपए का इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया। 2019 से 25 के बीच में ये दो एक सौ दो लाख करोड़ रुपए खर्च होने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए। इसमें इकोनॉमिक एंड सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों इन्वॉल्व हैं। रोड्स हो गए, एजुकेशन, हेल्थ, इन सब के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, ये सब, ठीक है। मेजर प्रोजेक्ट्स क्या है, एक तो है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे, फिर प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर अंतर्गत यहाँ पे प्रोग्राम है, जल जीवन मिशन को लेकर, गोदावरी कावेरी रिवर लिंक प्रोजेक्ट को लेकर। ओके, तो बेसिकली ये माना जा रहा है कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है ये इंक्लूसिव ग्रोथ लाएगा और हमारे जो एसडीजी टारगेट्स हैं उनको फुलफिल करने में हमारी मदद करेगा। अल्टीमेटली पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने में हमको मदद करेगा बाय 2024-25। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है। देन देखो नेक्स्ट आता है पीएम गति शक्ति स्कीम या प्लान। इसके लिए भी फंड मांगा है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने। है क्या ये पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान? तो देखो हमारा जो सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे था उस पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इस पीएम गति शक्ति प्लान को लॉन्च किया। बोला गया कि 100 करोड़ रुपए, 100 लाख करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए जाएंगे होलिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए। तो ये एक मास्टर प्लान है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने का। ओके, और इसके फोकस एरियाज हैं कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, लोकल मैन्युफैक्चरर्स को मदद मिले, इकोनॉमिक जोन्स डेवलप हो और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो जाए। ओके, तो कई सारे सेक्टर्स में ये इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वॉल्व है। और इंडिया का जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है उसकी बात करें तो इंडिया जो है अभी 1.4 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी जो है अपनी इन्वेस्ट करने वाला है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में। तो इसके लिए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट हमको चाहिए। ओके, और दूसरी बात कहाँ से फंड आएगा, तो वो फंड आएगा यहाँ से एनआईआईएफ यानी कि national investment and infrastructure fund. ठीक है, ये जो है इंडिया का पहला एवर सॉवरेन वेल्थ फंड है जिसको सेटअप किया गया था 2015 में। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव यही था कि ये इकोनॉमिक इंपैक्ट को ऑप्टिमाइज कर पाए। अगर कहीं से भी इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो वो इस इन्वेस्टमेंट को प्रॉपरली यूटिलाइज कर पाए, ऑप्टिमली यूटिलाइज कर पाए इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड प्रोजेक्ट्स में। ओके, और यहाँ पे प्राइमरीली इसका काम ये था कि इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें इन्वेस्टमेंट लाना, कैपिटल लाना डोमेस्टिक और इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स से, वो इसका एक मेजर काम है। ओके, इसके अलावा इसको कंपनीज एक्ट के अंतर्गत इनकॉर्पोरेट किया गया है as an alternative investment fund. Okay, alright, आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू की जो कि है एक editorial, isn't reservation for the poor a good thing. तो रिजर्वेशन की यहाँ पे पूरी बात हो रही है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे, इनको जरूर जॉट डाउन कर लेना अपने मेंस के आंसर्स के लिए। ओके, गवर्नेंस से इसको कनेक्ट कर सकते हो। पहली चीज, अभी 7 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को कॉन्स्टिट्यूशनल बताया, बोला है कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, लेकिन जो एससी एसटी कास्ट है उनके पुअरेस्ट ऑफ पुअर को एक्सक्लूड किया गया है। यानी कि आपको पता होगा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में सिर्फ जनरल कैटेगरी के जो पुअर पीपल है उनको रखा गया है। ठीक है, इसमें एससी एसटी ओबीसी इनके जो पुअर पीपल है उनको नहीं रखा गया, एक्सक्लूड किया गया है।
तो इसके बारे में बात हो रही है। ओके, क्वेश्चन है कि क्या रिजर्वेशन पावर्टी को एड्रेस करने का सही तरीका है? तो यहाँ पे पहला देखो, यहाँ पे पहला आर्ग्यूमेंट जो नेगेटिव आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट है रिजर्वेशन के अगेंस्ट है। कहा जाता है कि रिजर्वेशन जो है इसका मतलब होता है कोटा बनता है। कोटा यानी कि अगर आप 100 सीटें हैं तो आपने 50 सीटें अलग करके रख दी, ठीक है, कि 50 सीटों के ऊपर कोई कंपटीशन ही नहीं हो रहा है, 50 सीटें अलग करके रख दी और किसी को, सभी को ये जो 50 सीटें अवेलेबल नहीं है। तो ये जो है ये conscious setting aside of the principle of equality, ये कभी भी पावर्टी को खत्म नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसके लिए जस्टिफिकेशन थी ना, आप इक्वालिटी को जानबूझ के साइड में रख रहे हो, उसके लिए जस्टिफिकेशन चाहिए। और ये जस्टिफिकेशन दिया जा रहा है कि भाई इन कम्युनिटीज के साथ बहुत पुराने टाइम से सोशल डिस्क्रिमिनेशन होता आ रहा है और ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, तो ये सोशल डिस्क्रिमिनेशन का जो टैग है तो कभी हटेगा ही नहीं। तो क्या ये रिजर्वेशन कभी खत्म ही नहीं होगा? और अगर ऐसा होगा तो यहाँ पे जो पावर्टी है, पावर्टी को आप एड्रेस ही नहीं कर रहे हो, क्योंकि अगर ये जो सोशली डिस्क्रिमिनाइज्ड, अ, जो कम्युनिटीज है उनको ये रहेगा कि हमें तो हमेशा रिजर्वेशन मिलना है, तो वो आगे बढ़ने की कोशिश ही नहीं करेंगे, पावर्टी हमेशा रह जाएगी। अगर आपको रखना भी है रिजर्वेशन तो ऐसी जगह के लिए रखो ना जो इंट्रैक्टेबल फॉर्म है, डिस्क्रिमिनेशन के जो ठीक नहीं हो रहे काफी लंबे समय से, उनको उनके लिए रखो। आप सिर्फ इकोनॉमिक रीजंस पे दे रहे हो जैसे ईडब्ल्यूएस में दिया, तो ऐसे तो फिर पावर्टी कैसे एड्रेस होगी? ओके, इसी में दूसरे जो, अ, यहाँ पे इंटरव्यू ही हैं उनका कहना एक पॉजिटिव एस्पेक्ट देते हैं ये रिजर्वेशन का। ये कहते हैं कि देखो भाई ऐसा नहीं है, एलिवेट तो करता है ये रिजर्वेशन जो है बैकवर्डनेस को, डिस्क्रिमिनेशन को कम करता है, और यहाँ पे एक लेजिटिमेट, लेजिटिमेट टूल बिल्कुल है, ठीक है, लेजिटिमेट टूल है। और ऐसा मत समझो कि रिजर्वेशन है तो रिजर्वेशन इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी क्रिएट कर रहे हैं या इक्वालिटी के अगेंस्ट है, नहीं, रिजर्वेशन जो है इक्वालिटी का ही रूल को आगे लेकर जा रहा है, ठीक है। अगर आप एक होती इक्वालिटी, ठीक है, और एक होती सब्सटैंसिव इक्वालिटी। सब्सटैंटिव इक्वालिटी जो है वो ग्राउंड पे दिखती है आपको। इक्वालिटी आप इसको कह सकते हो सिर्फ वर्ड्स की बात है, और सब्सटैंसिव इक्वालिटी आप एक्शंस पे लाते हो, ग्राउंड पे आपको इक्वालिटी दिखती है, दैट इज सब्सटैंसिव इक्वालिटी। तो इसके प्रिंसिपल को फुलफिल करता है, सब्सटैंसिव इक्वालिटी के प्रिंसिपल को फुलफिल करता है हमारा रिजर्वेशन। और कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ड्राफ्ट करते टाइम जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उन्होंने सोचा कि भाई सिर्फ एस सी एस टी को देना चाहिए ये क्राइटेरिया रिजर्वेशन का, लेकिन आज की जो हमारी, अ, गवर्नमेंट है उनको कुछ और लगता है। है तो दोनों ही चीज़ें डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड ना, हम ही ने इलेक्ट किया इनको, हमारा ही मैंडेट से इलेक्ट हुई हैं, तो बिल्कुल इनके पास राइट है। अगर इनको लगता है कि और किसी ग्राउंड पर भी रिजर्वेशन दिया जा सकता है तो क्यों नहीं देंगे, ठीक है। इनको इलेक्ट किया गया है, ये पब्लिक के मैंडेट को शो करते हैं, पब्लिक की इन्फो-, यहाँ पे पब्लिक की जो मर्जी है उसको शो करते हैं, ओके। तो जो ये रिजर्वेशन है ये हमारे यहाँ पे हिस्टोरिकली यूज किया जा रहा है इक्वल रिप्रेजेंटेशन को इंश्योर करने के लिए, अंडर रिप्रेजेंटेशन को कम करने के लिए। बट ईडब्ल्यूएस क्राइटेरिया क्या इसको जस्टिफाई करता है?
तो यहाँ पे देखो इनका कहना ये है, एक इंटरव्यू का कहना ये है कि कोर्ट ने आर्ग्यू किया कि रिजर्वेशन जो है इक्वालिटी के लिए रिक्वायर्ड है, ओके, और यहाँ पे इक्वालिटी के अगेंस्ट नहीं है, तो इसीलिए ईडब्ल्यूएस क्राइटेरिया ठीक है अभी तो, ओके। अच्छा, इसके अलावा ये भी कहा गया है कि आ, क्या रिजर्वेशन उन ग्रुप्स को भी मिल सकता है जो यहाँ पे एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड है या फिर जिनके पास कोई प्रूफ नहीं है कि उनका प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं हो रहा। तो इनका कहना, एक इंटरव्यू का कहना यह है कि देखो भाई इकोनॉमिक क्राइटेरिया पे अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हो, ठीक है, अब ये क्राइटेरिया जो है थोड़ा ओपन एंडेड है, बैकवर्डनेस पे बेस्ड नहीं है, आ, लेकिन इसमें एक चीज़ ये भी है कि इकोनॉमिक क्राइटेरिया पूरी तरह से गलत भी नहीं है, ठीक है, एडिक्वेटनेस की बात करेंगे अभी, लेकिन इकोनॉमिक क्राइटेरिया पूरी तरह से गलत भी नहीं है क्योंकि इसमें मुस्लिम्स, पुअर, क्रिश्चियंस, इन सबको भी इन्वॉल्व किया गया है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल एजेंडा है, ठीक है, पॉलिटिक्स शामिल हो सकती है, लेकिन इसके पीछे लॉजिक भी है। दूसरी बात आई कि क्या इसमें हमको इनएडिक्वेसी जो है, जैसे मान लो कि एससी कम्युनिटी बोलती है कि भाई हमको इनएडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है इसीलिए हमको रिजर्वेशन चाहिए, तो ये इनएडिक्वेसी जो है, अगर इस इनएडिक्वेसी को प्रूव नहीं करते तो क्या रिजर्वेशन नहीं मिलना चाहिए? यहाँ पे ऑथर कहते हैं कि भाई ऐसा नहीं है, इनएडिक्वेसी आप कैसे बता रहे हो? यहाँ पे जब सुप्रीम कोर्ट ने आ, कह दिया कि कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है तो इनएडिक्वेसी का सवाल ही कहाँ से हुआ कि हम यहाँ पे प्रूफ ला के दें या कुछ डाटा ला के दें कि इनएडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन है, ऐसा होता ही नहीं, ठीक है। अगर होता तो सुप्रीम कोर्ट इसको स्ट्राइक डाउन कर देती, ऐसा हुआ क्या? नहीं हुआ, ओके। और जो 50% की लिमिट है उसमें भी यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि 50% की लिमिट जो सोशली बैकवर्ड थे उनके लिए थी, ये 10% तो इकोनॉमिक वाला सेक्टर अलग आ रहा है, ओके। तो ये पूरी बात हुई यहाँ पे। और इसके अलावा एक चीज ये बोला जा रहा है कि सर्टेन ग्रुप्स को यहाँ से एक्सक्लूड किया जा रहा है सिर्फ कास्ट के बेसिस पे, क्या ये सही है? तो देखो यहाँ पे जो रिजर्वेशन है और सोशल जस्टिस है, इनके बीच में लिंक डी लिंक देखी जाती है कई बार, ओके। यहाँ पे देखा जा रहा है कि यहाँ कुछ कुछ ग्रुप्स को अलग रखा जा रहा है इनसे, ठीक है, और यहाँ पे बैकवर्डनेस और डिस्क्रिमिनेशन की डेफिनेशन अलग है। तो यहाँ पे कुल मिला के लैंग्वेज का पूरा असर है, ओके, लैंग्वेज का पूरा डिफरेंस है और इसके कारण देखा जा रहा है कास्ट इनइक्वालिटीज थोड़ी बढ़ती जा रही है, ओके। यहाँ पे कुछ ऐसे प्रोग्राम्स की हमको जरूरत है जो इवन हैंडेडली इन सब चीजों को हैंडल करे, ओके। और to what extent does exclusion affects equality code of constitution, तो इक्वालिटी को कितना अफेक्ट करता है रिजर्वेशन? पहली चीज तो कोटा जो है क्या वो इक्वालिटी पे अफेक्ट कर रहा है? हाँ जी कर रहा है, क्योंकि रिजर्वेशन क्या इक्वालिटी पे अफेक्ट करता है? बिल्कुल अफेक्ट करता है। लेकिन क्या ये रिजर्वेशन अगेंस्ट में है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के? तो ये बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कह दिया। Not even EWS criteria is against the basic structure of constitution, ये क्लियरली कह दिया गया है बाय सुप्रीम कोर्ट, ओके। तो ये था पूरा एडिटोरियल।
आज का क्वेश्चन नंबर वन जो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है मुझे, वो है आपको फर्स्ट इंटरस्टेट काउंसिल जो थी उसमें कौन कौन मेंबर्स हैं ये बताना है। दूसरी चीज मैपिंग एक्सरसाइज, मैपिंग एक्सरसाइज के ये दो क्वेश्चन हैं, इनको आपको एड्रेस करना है। साउथ अमेरिका की कौन कौन सी कंट्रीज से इक्वेटर गुजरता है ये बताना है, और कौन कौन सी लैंडलॉक कंट्रीज हैं साउथ अमेरिका में ये बताना है। ओके, इसके लिए एटलस खोला करो, गूगल से मत छाप के दिया करो, ओके, तभी अफेक्ट पड़ेगा। ऑलराइट, एंड तीसरा है मेंस का question. There is a need to establish an open and more transparent mechanism in appointing judges to the higher judiciary in the place of present system of collegium in India. Critically examine. 250 words का क्वेश्चन है, अगर चाहो तो इसको लिखो, आंसर राइटिंग करो, और देखो अभी जनवरी तक का ही टाइम है आपके पास आंसर राइटिंग करने के लिए। ओके, तो इसको लिख के आप हमारे telegram ग्रुप पे भेज सकते हो फॉर पीयर रिव्यू। ऑलराइट, तो that was all for today. अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो जरूर से लाइक करना, ओके, और अपना अगर परफॉर्मेंस चेक करनी हो तो कमेंट करना मत भूलना। तो लेक्चर अच्छा लगा है लाइक जरूर करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को और कमेंट करना मत भूलना। That was all, thank you for watching and have a very good day.